दूद का वो सवेज जूट जो आप से छिपाया गया और ऐसा क्या हुआ कि भारत में गदे रह गए आधे और कौन है दुनिया का सबसे छोटा सीरियल किलर और ये वीडियो के एंड में बताएंगे एक आदमी ने खुद को कंकाल क्यों मना लिया अभी तक हम शेर और गिद जैसे जानवरों के विलुप्त होने की बाते सुनते थे लेकिन इंडिया में ऐसा ही एक जानवर गायब होने की कगार पर है और इस जानवर का नाम है गधा जी हाँ सही सुना आप में इंडियन गवर्मेंट की एक रिपोर्ट की मताविक देश में अब सिर्फ 16,000 गदे ही रह गए हैं जबकि 2011 में ये पूरे 61,000 थे एक्सपर्ट का मानना है कि भारत में बड़े पैमाने उपर घदो को खाया जा रहा है और पॉसिबल है कि उनकी खाल को भी स्मगल किया जा रहा है और इसी वज़े से घदे अब बहुत कम रह गए हैं और ये टेंशन लेने वाली बात है क्योंकि घदे भी उतने ही जरूरी ह जितने की बाकी जाइन वर फिल्मों में सीरियल किलर तो आपने बहुत देखे होंगे लेकिन बिहार के बेगू सराय में रहने वाले अमरजीत सदा ने कुछ ऐसा किया कि हॉलिवूट की बड़ी बड़ी फिल्मों भी छोटी पड़ गई हुआ ये कि साल 2007 में बेगू सराय के मुसहरी गाउं में एक के बाद एक दो बच्चों की हत्या हो गई लेकिन कातिल का पता नहीं चल पा रहा था फिर इसके बाद जब एक और बच्ची का मडर हो गया तब जाकर पता चला कि 8 साल की अमरजीत नहीं उन बच्चों का मडर किया है फोलेस नहीं जब अमरजीत से इसके बारे में पूछताच की तो पता चला कि अमरजीत उन मासूमों को सिर्फ इस वज़े से उपर पहुँचा देता था क्योंकि उसे लोगों को मारने में मज़ा आता था और इस तरह से अमरजीत महज आर्ट साल में ही दुनिया का सबसे छोटा सीरियल किलर बन गया नमबर साथ साउथ इंडिया के मंदिर अपने आप में रहसियों का गड़ है ऐसा ही एक मंदिर मौजूद है आंद्रफदेश में जिसका नाम है तिरुपती बालाजी मंदिर इस मंदिर में स्थित भगवान का वास्तविक नाम श्री बेंकेटेश्वर स्वामी है जो स्वयम भगवान विश्णू है इनकी मूर्ती इतनी रियल है कि इने देख कर लगता है कि जैसे भगवान विश्णू स्वयम यहां विराजमान है आपको बतादें इस मंदिर में टापमान कम रखा जाता है क्योंकि यह भगवान की मूर्ती से पसीना आता है या भगवान को स्नान कराकर चंदन का लेप लगाया जाता है और जब इस लेप को हटाया जाता है तो भगवान वेंकेटेश्वर के हिरदय में माता श्री लक्षमी जी की आकरिती दिखाई देती है स्री वेंगेटेश्वर स्वामी मंदिर में एक दिया हमेशा जलता रहता है और सबसे चोकानी वाली बात ये है कि इस दीपक में कभी भी तेल या घी नहीं डाला जाता या तक कि किसी को भी ये नहीं पता कि दीपक को सबसे पहले किस ने और कब प्रजुलित किया था इस मंदिर के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तो आज कोरोना के चलते बले ही ऑनलाइन क्लास मजबूरी बन गई है लेकिन आप यकीन नहीं करेंगे कि साल 1937 में भी एक देश में ऑनलाइन क्लास चलाई गई थी हुआ यूँ कि अमेरिका के शिकागो में साल 1937 में पोल्य बिमारी फैल गई जिसकी वज़े से लोगों को घरों में कैद कर दिया गया इस बिमारी की वज़े से बिलकुल आज की तरह ही बच्चों की पढ़ाई लिखाई चौपट हो गई थी बच्चों का फ्यूचर बरवाद ना हो इस बात को ध्यान में रखते हुए शिकागो की सरकार ने एक स्टेप लिया जिस्ते की घर में ही रहकर बच्चे अपनी पढ़ाई पूरी कर सकें आपको बता दें उस तरह में बच्चों की क्लासेस रेडियो पर चलाई गई थी और इस तरह बच्चों ने घर पर ही रहकर आज की तरह ही अपनी पढ़ाई पूरी की थी नंबर पांच दूट के कई फाइदे आपने सुने होंगे लेकिन आज हम आपको दूट के बारे में फैलाए गये उस जूट के बारे में बताएंगे जिसके बाह आपके मन में दूट की इंपोर्टेंस कम हो जाएगी असल में हमें बच्छपन से ही बताया जाता है कि दूध पीने से हमारी हड़िया मजबूत होती है लेकिन असली कहानी कुछ और ही है आप बता दें स्विजन की एक रिसर्च बताती है कि दूद को जादा पीने से हदिया मजबूत नहीं होती है बलकि और कमजोर हो जाती है सही सुना आपने इस रिसर्च के मुतादिक जो लोग दिन में तीन गिलास दूद पीते हैं उनमें हिप फ्रेक्चर होने का खतरा हो जाता है इस रिसर्च में ये भी पाया गया है कि पुर्षों की तुलना में महिलाओं को दूथ पीने से कमजोर होने का खत्रा जादा होता है नमबर चार आपने CCD यानी कैफे कॉफी डे का नाम तो सुना ही होगा एक समय था जब ये कमपनी देश की सबसे प्रतिष्टिस कॉफी कमपनी थी लेकिन बाद में इसका इतना बुरा हाल हुआ कि इसके बंद होने तक की नौबत आ गई थी यहां तक की कर्द से परिशान होकर कमपनी के CEO वीजी सिधार्थ ने आद मत्या कर ली थी ऐसे बुरे वक्त में इस कमपनी को समाला सिधार्थ की पत्नी मालविका ने इसमबर 2020 में उन्होंने CEO का पत्थ समाला और एक साल के अंदर ही इस कमपनी को ना सिर्फ कर से उतारा बलकि अपने पुराने नाम को भी वापस पा लिया कमपनी की CEO बनने के बाद मालविका ने 25,000 वरकर्स को एक लेटर लिखा जिनमें उन्होंने कमपनी के फ्यूचर के लिए खुद हर स्तर पर काम करते रहने की बात कही थी आज मालविका ने उद्यूग जगत में एक सशक्त बिजनस वुमेन के तौर पर अपनी एक अलग पहचान साबित की है नमबर तीन दुनिया का सबसे बड़ा जंगल एमाजॉन है ये तो आपको पता ही है पर कुछ ऐसे ही अनोके फैक्ट्स इस जंगल के बारे में और भी है जो इसे दिल्चस्प बना देते हैं जैसे कि दुनिया की लगवख 20 प्रतीशत ऑक्सीजन इसी जंगल की देन है ये जंगल इतना बड़ा है कि इसमें हमारा भारदेश दो बार फिट हो सकता है क्योंकि ये जंगल 55 लाख वर्ग किलो मीटर में फैला हुआ है आज प्रित्वी पर जितने जीव हैं उसके एक तहाई को एक साथ आप यहां देख सकते हैं आपको बता दें एमाजॉन जंगल में 4 अरब से भी जादा पेड़ हैं इसमें 17,000 से दादा पेड़ों की अलगरक प्रजातिया हैं ये पेड इतने बड़े और खने हैं कि सूरे की रोशनी भी धर्ती तक नहीं पहुँच पाती जेसन को टैटू का शौक था जिसके वज़े से उसने अपने सिर से लेकर अपने चेहरे के एक हिस्से तक टैटू बनवा रखा था उसके चेहरे के बनावट कुछ ऐसी थी कि उसे देखकर ऐसा लगता था कि जैसे कोई कंकाल चल रहा हो यही नहीं उसने अपनी एक आँख को भी पूरी तरीके से काले रंग से पुतवा लिया था जिससे वो और भी खुकार लगने लगा था आपको बता देए साल 2018 में उसकी अपने घर में ही मौत हो गई थी नमबर एक क्या आपको भी कभी नीद में ऐसा मैसूस हुआ है कि आप गिर रहे हैं और एकदम से आपको जटका लगाओ और आपकी नीद इस जटके से तूट गई हो आखिर ऐसा क्यों होता है इस जटके को हाइपनिक जर्क खा जाता है साइंटेस्स इसके बारे में बताते हैं कि जब हम सो जाते हैं तब एक मुमेंट ऐसा आता है कि जब हम कच्ची नीद में होते हैं यानि हमारा दिमाग सोने और जागने के बीच में होता है कुछ रिपोर्ट्स ये भी बताती है कि सोते समय मसल्फ में एचन होने के कारण हमें जटके महसूस होते हैं यहां तक कि यह जटके ठकान महसूस करना तनाव में होना यह ज़ादा कैफीन यानि कॉफी वगेरा लेने से भी हो सकता है तो दोस्तो आज के सफर में इतना ही उमीद है फैक्ट्स के इस रोमांचक सफर ने आपके ग्यान को बढ़ाया होगा और आपको कुछ नया एंटेटेन्मेंट भी मिला होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेर करना ना भूले और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले मैं फिर में लूँगा आगले हफते नए फैक्ट्स के साथ आपका बहुत बहुत शुक्रिया